नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubah.org www.naysubah.org असलामलेकूम नई सुभा इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम की ब्यूटी टिप्स के साथ मैं हूँ नादिया सभा आज की रेमेडी में मैं आपके साथ विंटर ग्लो सीरम शियर कर रही हूँ जो कि ना सिफ आपके स्किन को ग्लो प्रोवाइट करेगा हाइडरेट रखेगा बलके किसी भी अच्छे ब्रैंड के सीरम की तरह स्किन में एब्सॉर्ब भी होगा और इसकी यूनीकनस यह है कि एक स्क्रब की तरह स्किन को एक्सफोलियेट भी करेगा इसको बनाने का तरीका है बहुत ही आसान जिसके लिए हमें चाहिए ग्लेसरीन वन टेबल स्पून ताकि स्किन को हाइडरेशन प्रोवाइड की जाए सेसमी ओल यानि तिल का तेल वन टेबल स्पून जो के टैन को रिमूव करता है और डाक स्पॉट्स को क्लेर करता है इसमें ओमेगा 3 फैर्टी एसेड हैं जो के हमारी स्किन को हेल्दी रखने के काम आते हैं एलोवेरा जेल फंटी स्पून, एलोवेरा जेल नैच्रल प्रोटीन का रिट सोर्स है, जो कि हमारी स्किन को हेल्दी रखता है, ग्लोइंग रखता है, और इसके साथ साथ नैच्रल संस्क्रीन का काम भी करता है। वाइटिनिंग कैपसूल्स टू यह आपशनल है आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं सिरम को बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल लें और इसमें तमाम इंग्रीडियंट्स शामिल कर दें और बहुत अच्छी तरह मिक्स करें और इस सिरम में चूंके ऑईल्स भी शामिल है इसलिए आप इसे अच्छी तरह ब्लेंड करने के लिए एक बीटर का इस्तमाल भी कर सकते हैं जब सिरम रेडी हो जाए तो इसके बाद इसको किसी भी साफ और ड्राय जार में शिफ्ट करते हैं विंटर ग्लो सिरम इस्तमाल करने के लिए बिलकुल रेडी है रात सोने से पहले फेस को अच्छी तरह वाश करें और चार से पांच मिनट तक सिरम को स्किन पर अपलाए करके हलके हाथों से मसाज़ करें थोड़ी सी देर में सिरम स्किन में अब्सॉर्फ भी होने लगेगा और इसके साथ साथ स्कर्ब की तरह स्किन को एक्सफोलियेट भी करेगा और डेट स्किन रिमूव भी करेगा चार से पांच मिनट की मसाज़ के बाद आप तिशू या किसी सॉफ्ट कपरे से अपनी स्किन को क्लियर कर लें और वाइटमिन E आईल, कोकोनेट आईल या कोई भी अच्छा मॉइस्टराइजर जो आप इस्तमाल करते हैं स्किन पर अपलाई कर लें और ओर नाइट लगा बिंटर ग्लो सिरुम का प्लस पॉइंट यह है कि यह हर टाइप की स्किन के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है इंक्लूडिंग सेंसिटिव और एक्नी स्किन लेकिन अगर आप चाहें तो इस्तमाल से पहले पैश टेस्ट कर सकते हैं सो इस सिरुम को इस्तमाल करें ताके आपके स्किन ग्लोसी, ग्लोइंग, हाइडरेटिड और सॉफ्ट रहें तो यह तो थी आज की नाइमिटी, चल नेक्स टाइम, अल्लानी के बाहर यह मालमाती मवाद नई सुभा की जानिट से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए